गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं फिर से चलाया कक्षा स्टैंडर्ड फोर में हिंदी का पाठ, यानी रिमझिम थ्री को लेकर। चलो, अब शुरू करते हैं। आज हम चैप्टर नंबर नाइन का क्वेश्चन आंसर को लेकर चला आया। देखो, यहाँ पर क्या समझे? जिन शब्दों के नीचे रेखा खींची है, उनका मतलब बताओ। यानी कि देखो, यहाँ पर कुछ वर्ड है और इसके नीचे एक रेखा खींच लिया है, ये देखो, लाइन। इस वर्ड का शब्दार्थ यहाँ पर लिखना है, समझ गए? रेखा खींची हुई वर्ड का समान वाले अर्थ यहाँ पर लिखना है। देखो, मुझे बैंगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता। मुझे बैंगनी रंग कतई अच्छा नहीं लगता। तो रेखा खींची हुई कौन सा वर्ड में? कतई। कतई का मतलब बिल्कुल। कतई का मतलब शब्दार्थ क्या है? बिल्कुल। नेक्स्ट देखो, अवंती ने सेठ का मतसूबा भांप लिया। अवंती ने सेठ का मतलब भांप लिया, मतलब मतसूबा का मतलब क्या है? इरादा। मतसूबा का मतलब है इरादा। नेक्स्ट, मैं तुम्हारा हुनर देखना चाहता हूँ। मैं तुम्हारा हुनर देखना चाहता हूँ, प्रतिभा। हुनर का मतलब है प्रतिभा। नेक्स्ट देखो, सेठ बुलंद आवाज में बोला। सेठ बुलंद आवाज में बोला। बुलंद आवाज का मतलब होती है स्वर। नेक्स्ट, सेठ को ईर्ष्या होने लगी। ईर्ष्या का मतलब होती है क्या शब्दार्थ? जलन। ये सब शब्दार्थ ए। नेक्स्ट, सॉरी, रंग के बारे में मेरी कोई खास पसंद तो है नहीं। तो खास के नीचे रेखा खींची हुई है, खास का मतलब विशेष।
ओके, देखो तो कतई बिल्कुल, मतसूबा इरादा, हुनर प्रतिभा, आवाज स्वर, ईर्ष्या जलन, खास विशेष। नेक्स्ट देखो, जोड़े ढूंढो। ऊपर दिए गए शब्दों के जोड़ों में केवल एक मात्रा बदली गई है। किसी भी मात्राओं के बदलने से अर्थ भी बदल जाता है। ऐसे और जोड़े बता बनाओ, देखे कौन सबसे ज़्यादा जोड़े ढूंढ पाता है। जैसे यहाँ पर देखो दिन, और ये क्या है दिन, मेला, ये है मेला। मेला का मतलब फेयर, जहाँ पर सारे लोग, दुकान होती है, जहाँ पर मिलती है, घूमने जाते हैं। और मेला का मतलब डाटी, ठीक उसी तरह इसका मतलब कि डे होती है। और इस दिन का मतलब क्या है तो पुअर। जैसे यहाँ पर देखो मैंने क्या लिखा है, देखो मील यानी कि मिलना, म पर बड़ा ई की मात्रा ल, इसका मतलब किलोग्राम, डिस्टेंस यूनिट जिसको कहते हैं। ओके, नेक्स्ट सामान, मात्राओं के बदलने से उसका अर्थ भी बदल जाता है। सामान का मतलब है सेम, और सामान मतलब लागेज, थिंग्स। नेक्स्ट देखो ये क्या है, गृह, इसका मतलब घर, हाउस। ग्रह, इसका मतलब प्लेनेट। नेक्स्ट देखो पीला, पीने का बात, पीला कलर। ओके, हार यानी गर्दन का हार यानी खेल में हट जाना। अच्छा, और क्या होती है, हम्म, और क्या, और क्या, और नहीं, ठीक इतना ही। मील मील, समान समान, गृह ग्रह, पीला पीला, हार हार। ओके, नेक्स्ट देखो, कभी कभी हम अपनी बात करने हुए ऐसे शब्द भी बोल देते हैं जिनकी कोई ज़रूरत नहीं होती। इस तरह इन वाक्यों में कुछ शब्द फालतू है, इन्हें ढूंढ कर अलग करें। इस सेंटेंस में कुछ वर्ड है जो फालतू है, उसको ढूंढने के छूट देना है उसको, ठीक है। यहाँ पर देखो, बाजार से हरा धनिया पत्ती भी ले आना। तो यहाँ पर फालतू की बात कौन है? पत्ती, इसको गुला लगा देते हैं। एक पीला पका पपीता काटे, काट लो। एक पीला पका पपीता, पपीता तो पीला ही होती है, तो पीला। अरे इसमें इतनी सारी ठंडी बर्फ क्यों डाल दी? अरे इसमें इतनी सारी ठंडी बर्फ क्यों डाल दी? बर्फ तो ठंडी होती है, तो ठंडी। जयवा बगीचे से दो ताजे नींबू तोड़ लाना। बगीचे में तो ताजे नींबू होती है, तो ताजे। बेकार की फालतू बात मत करो, बेकार की बात मत करो, तो फालतू बात तो फालतू ही है। तो यहाँ पर पत्ती, यहाँ पर पीला, यहाँ पर ठंडी, यहाँ पर ताजे और यहाँ पर फालतू। तो आज यही तक स्टूडेंट्स, घर में इसे अच्छी तरह से रीड करना, पढ़ना। नेक्स्ट दिन और नए चैप्टरों के साथ मैं तुम्हारे पास चला आऊँगा। तब तक बाय स्टूडेंट।